जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YT Education पे। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बिहार में केंद्रीय चयन परिषद की तरफ से सिपाही की बहाली निकली है। आप सभी को इससे अवगत होंगे चूंकि मैंने इसके बारे में एक ऑलरेडी वीडियो बना के एजुकेशन की पे डाला भी था। इसके सारे स्ट्रेटजी वगैरह, बुक वगैरह सब कुछ बताया, वहाँ पे जाके जरूर देख लीजिएगा और पढ़ना शुरू कर दीजिए, चूंकि आपके पास समय बहुत कम होगा जब इसकी एग्जाम की डेट अनाउंसमेंट कर दिए जाएंगे एक महीने बाद ही। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि ये 20 जुलाई तक जो है आप फॉर्म तो भर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि सितंबर या मिड अक्टूबर में इसका एग्जाम भी प्रीलिम्स का ले लिया जाए। और यहाँ पे आपको बता दें कि दोस्तों ये एक 2023 जो कि एडवर्टीजमेंट है, इसके लिए आपको सैलरी अपडेट की गई है इक्कीस हज़ार सात सौ, यानी कि ले देकर अगर हम अलाउंस की बात करें तो यहाँ पे आपको जो है बत्तीस हज़ार के आसपास की सैलरी बन सकेगी। तो जो भी छात्र इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं और इस सैलरी को पाना चाहते हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने मेरिट के आधार पर अपना चयन लीजिए। क्योंकि यहाँ पे देखिए दो तीन चीज़ें होती हैं बिहार में, एक पेपर लीक होता है, दूसरा क्वेश्चन पेपर आउट कर दिया जाता है, तीसरा जो है सेटिंग होता है, सेटिंग यानी कि आपके पीटी में किसी और को बैठा के यहाँ पे एग्जाम दिलवाया जाता है, और चौथा सबसे खतरनाक होता है, ये खतरनाक होता है कि ब्लूटूथ लगा के गए छात्र खुद से एग्जाम दे रहे। भाई अगर आप पकड़े जाते हैं तो आपको बता दें कि हमेशा के लिए सरकारी नौकरी में बैठने का मौका खो दीजिएगा, अगर आपको कहीं जेल वगैरह हो गया तो इस चीज़ को लेकर। तो ये चार चीज़ों से आपको दूर रहना है, अपने आप पे भरोसा रखना है, मेरिट लाना है। मेरिट में जाना है तो आपको पढ़ना पड़ेगा। अब पढ़ना क्या-क्या है इसके बारे में भी हमने आपको बुक बताए हैं, बुक रिकमेंड किए हैं, उन सभी बुक को लेकर पढ़ना शुरू करिए। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा तो मैं इसका प्रैक्टिस सेट भी आपके लिए लेकर आऊँगा, प्रैक्टिस सेट शुरू कर दूंगा यहाँ पे YT Education पे। तो एक एक प्रैक्टिस सेट रोज आप लोग करेंगे, यहाँ पे कम से कम 50 से 60 क्वेश्चन जो है जीके जीएस के और हिंदी अंग्रेजी के देखेंगे तो हो सकता है कि आपका बहुत सारा सिलेबस कवर अप होगा। मैथ की बात करेंगे तो यहाँ पे मैथ जो है 10 नंबर का पूछा जाता है आपका, और जो है आपका अंग्रेजी और हिंदी से लगभग जो है 10 से 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा वेटेज होता है दोस्तों यहाँ पे जीके और जीएस का होता है, यानी कि जो भी सेक्शन पूछा जाता है। और जीके तो देखिए चलिए बहुत आसान है, जीएस जो होता है ना यहाँ पे बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि ये ट्वेल्थ लेवल का एग्जाम होता है, लेकिन सिलेबस बोला जा रहा है कि 10वीं कक्षा का देंगे, लेकिन सिलेबस बहुत ही कठिन बना के दिया जा रहा है, है ना। तो इस पे थोड़ा सा बिलीव मत कीजिएगा आप लोग, है ना। आप लोग को अपना ट्वेल्थ लेवल के ही तैयारी पे जाके एग्जाम देना है, तो ट्वेल्थ लेवल का जितना भी साइंस वाला सेक्शन है वो आपको पढ़ के जाना है। उसके लिए भी मैंने आपको बुक रिकमेंड किया है, जाके देखिएगा, वैसे मैं बताऊंगा आगे भी, है ना। फिलहाल आपको बता दें कि ये जो एडवर्टीजमेंट निकाली गई है दोस्तों बिहार में सिपाही भर्ती को लेकर, जहां पे बीएमपी में भी आपका वैकेंसी है, गृह विभाग के छात्रों को भी मौका दिया जा रहा है यहाँ पे आवेदन करने को लेकर। और यहाँ पे दोस्तों जो भी अदर बटालियन है, जैसे कि महिला छात्राएं हैं, उनको भी यहाँ पे आरक्षण मिलता है ताकि वो जो है इसमें चयन हो पाए। अगर मैं टोटल वैकेंसीज की बात करूँ दोस्तों यहाँ पे, तो उसके ऊपर यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। सामान्य वर्ग के लिए यहाँ पे आठ हज़ार पाँच सौ छप्पन टोटल वैकेंसी है। अगर हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इक्कीस सौ चालीस, अनुसूचित जाति की बात करें तो चौंतीस और अनुसूचित जनजाति की बात करें तो दो सौ अट्ठाईस, तो अत्यंत पिछड़ा की बात करें तो तीन हज़ार आठ सौ बयालीस और पिछड़ा वर्ग की बात करें ट्रांसजेंडर के सहित यहाँ पे है ना, तो यहाँ पे जो है आपका पच्चीस सौ सत्तर और अगर पिछड़ा वर्ग की महिलाओं की बात करें तो छः सौ पचपन। ये आपका कैटेगरी वाइज जो है वैकेंसी अपडेट किया गया है, मतलब कि ये आपके आपके कैटेगरी में इतना सीट तो आपके लिए रिजर्व है ही, लेकिन जो छात्र मान लीजिए कि अगर पिछड़ा वर्ग से आता है और उसका स्कोर अच्छा आता है तो वो जनरल में भी फाइट करेगा, या जो छात्र अदर स्टेट से आते हैं और यहाँ पे आवेदन किए हुए हैं तो वो जनरल में ही फाइट करेगा। इसलिए यहाँ पे जनरल की सीटें जो है आपको ज़्यादा देखने को मिलती हैं यहाँ पे। तो ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ सीटें ज़्यादा हैं, आपको चयन लेना है, अगर यहाँ पे सिलेक्शन पाना है आपको तो उस स्तर पे आपको तैयारी भी अपनी करनी होगी। तो चलिए आगे हम बात करेंगे तैयारी कैसे करना है, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से हम छोटी सी अपडेट सीखना चाहते हैं यहाँ पे आप कि अगर आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर रहे हैं तो ध्यान में रखिएगा इसमें पाँच गुना छात्रों को जो है ना शारीरिक दक्षता के लिए बुलाया जाएगा, यानी कि इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पद की वैकेंसी है, तो मान के चलिएगा कि पाँच गुना लोगों को यहाँ पे बुलाया जाएगा आवेदन के लिए जो पीईटी जाएंगे, तो लगभग एक लाख जो है छः हज़ार के आसपास जो है छात्र जो है सेलेक्ट होके जाएंगे शारीरिक दक्षता देने, यानी कि दौड़ हो गया उनका। और ये काफ़ी लंबा समय चलेगा ये इतना, क्योंकि एक लाख लोगों का यहाँ पे फिजिकल लेना काफ़ी एक लंबा समय चलेगा, दो से तीन महीने भी लग सकते हैं। तो ये बहाली की प्रक्रिया भी लंबी खींचेगी, इसके ऊपर तैयारी चल रही है। अब बात करते हैं, चूंकि आपको पीईटी में जाने से पहले जो है ना लिखित परीक्षा जो है आपको पास करना होगा। लिखित परीक्षा में उन्हीं छात्रों को बुलाया जाएगा जिनका मेधा सूची में आधार पे नाम होगा। लिखित परीक्षा में केवल शारीरिक दक्षता और जांच माप परीक्षा के लिए क्वालिफाई ही आपको करना है। तो लिखित परीक्षा के आधार पर जो है उम्मीदवार को यहाँ पे अपने शारीरिक दक्षता परीक्षा में उनको बुलाया जाएगा उनके निर्धारित अनुपात के आधार पे। अभ्यर्थियों को जो है शारीरिक दक्षता में सम्मिलित होने और उसमें सफल होना अनिवार्य होता है, यानी कि क्वालिफाई नेचर का है। लेकिन ध्यान में रखिएगा जो भी आपका मेरिट बनेगा वो आपके मापदंड पे बनेगा। ये जो कि आपका दौड़ होगा उसमें आपका ऊंची कूद होगा और आपका जो है हाई जंप होगा और गोला फेंक होगा, ये तीन के आधार पे ही बनेगा आपका मेरिट, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा समझने का हम लोग प्रयास करते हैं आप कौन-कौन से छात्र जो है आवेदन कर सकते हैं। आप ऑल इंडिया जॉब वैकेंसी है तो इंडियन है तो आप आवेदन कर सकते हैं। पहली चीज़ टेन प्लस टू पास है, यानी कि इंटरमीडिएट पास है आप, यानी कि है ना अपने ट्वेल्थ पास कर रखा है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और उसके समकक्ष कोई भी डिग्री आपके पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। मैट्रिक अथवा उसके समकक्ष प्रमाण पत्र आपके पास होना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे जो है आपका एज कैलकुलेशन वहीं से किया जाएगा। 18 से 25 साल एज क्राइटेरिया दिया गया है। हम लोगों ने आवाज़ भी उठाई थी कि आप लोगों को यहाँ पे एज में छूट मिले, चूँकि यहाँ पे दो साल से कोई वैकेंसी नहीं थी, लेकिन अभी तक सरकार के कान में ये बातें गई नहीं है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा तो हो सकता है कि आप लोगों को छूट भी यहाँ पे दे दिया जाए। 18 से 27 साल तक के छात्र भी आवेदन कर सकते हैं जो पिछड़ा वर्ग के महिला है और पुरुष हैं। यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, महिलाओं के लिए 28 साल उम्र है यहाँ पे।
और अनुसूचित जाति जनजाति से हैं आप लोग तो 18 से 30 साल तक के छात्र आवेदन कर सकते हैं। ट्रांसजेंडर हैं तो भी 30 साल तक यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पे सभी कोटि के जो भी बिहार के छात्र या निवासी हैं, गृह विभाग के रक्षक में कार्यरत हैं वो, यानी कि बिहार होमगार्ड में हैं, तो उनको पाँच साल का छूट मिलेगा इस एग्जाम को देने को लेकर। आपको बता दें कि इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पद की बहाली में फिफ्टी परसेंट है ना, फिफ्टी परसेंट सीट रिजर्व है किसके लिए, तो होमगार्ड्स के लिए, होमगार्ड के जवानों के लिए। अगर उसमें सीट बचता है तब जाके जो है यहाँ पे आपको जो है अदर स्टेट के लिए, अदर छात्रों के लिए जो है वो सीट अलॉट किया जाता है। तो ये बात ध्यान रखिएगा यहाँ पे, ठीक है। अब आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे अगर हम बात करें मापदंड की, यानी कि फिजिकल पीएसटी की, है ना, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की, तो यहाँ पे ऊंचाई, सीना माप और वजन को लेकर कोई अंक तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन ये आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, मतलब कि ये कैटेगरी आपका फुलफिल होना चाहिए। अनारक्षित हैं आप, यहाँ पे पिछड़ा वर्ग से हैं आप, तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए। आप जो है अत्यंत पिछड़ा पुरुष हैं तो 160 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। अनुसूचित जाति जनजाति से हैं आप तो 160 सेंटीमीटर उनका हाइट होना चाहिए। सभी वर्ग की महिला है तो 155 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। महिलाओं के लेकर यहाँ पे जो है विवाद उठ रहा था, इसकी भी हम लोगों ने मांग की थी कि इनका हाइट जो है ना एक सौ बावन सेंटीमीटर तक कम से कम किया जाए, क्योंकि अदर स्टेट में सिपाही बहाली को अगर देखा जाए तो ये हाइट इतना मांगा गया है और बिहार के बहुत कम ऐसी छात्राएं हैं जो कि 155 सेंटीमीटर का हाइट फुलफिल करती हैं, तो उनको थोड़ा सा हाइट में भी रिलैक्सेशन देना चाहिए यहाँ पे सरकार को, इसकी हम मांग करते हैं अपने इस वीडियो के माध्यम से। चेस्ट मेजरमेंट की बात कर ले यहाँ पे दोस्तों, तो पाँच सेंटीमीटर का डिफरेंस होना चाहिए, चाहे पिछड़ा वर्ग से हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग से हैं, अनारक्षित में है, ये ध्यान रखेंगे। इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए और छियासी सेंटीमीटर फुला के आपका जो है चेस्ट मेजरमेंट किया जाएगा दोनों ही सेक्शन में। लेकिन वहीं आप एस सी एस टी से आते हैं तो आपका 79 सेंटीमीटर है और 84 सेंटीमीटर है, और ये पाँच सेंटीमीटर का गैप यहाँ भी इनका होना चाहिए, ये ध्यान रखेंगे। अब महिलाओं के लिए ये मेजरमेंट नहीं होता है, उनका वजन चेक किया जाता है, तो 48 केजी जो है आपका वेट होना चाहिए यहाँ पे कम से कम महिलाओं के लिए। और सेम यहाँ पे जो है ना, जो आप ट्रांसजेंडर क्षेत्र से हैं, थर्ड जेंडर हैं, तो आपका भी यह माप जो है यहाँ पे रखा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोग नियुक्ति की प्रक्रिया पे चलते हैं, यानी कि सिलेक्शन प्रोसीजर की हम बात कर ले दोस्तों यहाँ पे, तो प्रथम चरण आपका लिखित परीक्षा है, जहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाके जो है क्वालिफाई कर सकते हैं। दसवीं कक्षा के पास के आधार पे जो है आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि आपका पाठ्यक्रम यहाँ पे बताया गया है। जी हाँ दोस्तों, सौ प्रश्न होंगे और एक घंटे का पूरा समय दिया जाएगा और एक एक अंक हर प्रश्न के लिए दिया जाएगा। निगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होती है दोस्तों। O M R base exam होता है और O M R base exam होने के बाद आपका जो है ये आपका सारा डिटेल एक पेज पे आपका जो है आंसर्स लिया जाता है और उसको रीचेकिंग होता है। फिलहाल मैं बात करूँ जो सिलेबस है आपका, लिखित परीक्षा का जो स्तर है विद्यालय परीक्षा समिति के दसवीं कक्षा के आधार पर लिया जाता है, जहाँ पे हिंदी, अंग्रेजी, गणित और सामाजिक विज्ञान, जहाँ पे इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र और शास्त्र से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं जीके के। वहीं पे जनरल साइंस की बात करें तो भौतिकी विज्ञान, रसायन विज्ञान, प्राणी विज्ञान और वनस्पति विज्ञान से प्रश्न पूछे जाते हैं, जो कि जनरल साइंस का क्वेश्चन होता है। सामान्य ज्ञान और समसामयिकी के भी क्वेश्चन आर होते हैं यहाँ पे। जैसे कि हम बात करें जनरल स्टडी की बात करें यहाँ पे, तो यहाँ से क्वेश्चन होंगे, करंट अफेयर के भी क्वेश्चन होंगे। करंट अफेयर के ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होते हैं, पाँच क्वेश्चन या दस क्वेश्चन के अंदर ही होता है। लेकिन सबसे अच्छा क्वेश्चन जो होता है इसमें गणित का होता है। ये जो है लेवल ट्वेल्थ का दे देता है यहाँ पे, और साइंस का होता है। यहाँ भी ट्वेल्थ के लेवल का ही साइंस आपको देखने को मिलता है। भले ही बोलते हैं कि ये लोग टेंथ के आधार पे दे रहे हैं, लेकिन ये आपको देखने को मिलता है ट्वेल्थ के आधार का। तो थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रखना होगा। लिखित परीक्षा में आपको तीस परसेंट अंक लाके जो है पास करना होता है, यानी कि क्वालिफाई करना होता है। लेकिन यहाँ पे जो है इतने छात्रों की संख्या होती है कि एक कट ऑफ निर्धारित किया जाता है, यानी कि हाईएस्ट कट ऑफ जिसका होगा वो यहाँ पे सेलेक्ट होगा। तो आपको यहाँ पे क्वालिफाई करके जो है आपको मेन यानी कि पीईटी एग्जाम में चयनित किया जाएगा। अब पीईटी एग्जाम जो होता है दूसरा चरण होता है, इसको लेकर यहाँ पे जो क्राइटेरिया रखा गया है ये ध्यान से रखिएगा। छः मिनट में आपको है दौड़ लगाना 1.6 किलोमीटर का, लगभग एक मील होता है ये। और आपको बता दें कि 50 अंक मिलते हैं अगर आप 5 मिनट से कम समय में आ जाते हैं दौड़ लगा के इतना, तो अगर 5 मिनट 20 सेकंड लगाते हैं तो 40 अंक मिलता है। वहीं पे 5 मिनट 40 सेकंड लगाते हैं तो 30 अंक, और 6 मिनट तक आते हैं तो 20 अंक मिलेगा। लेकिन 6 मिनट के बाद आइएगा तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाइएगा, पुरुषों के लिए है ये। वहीं पे महिलाओं की बात करें तो दौड़ 5 मिनट का इनका होगा और मात्र 1 किलोमीटर का इनका दौड़ लिया जाएगा। 50 अंक तब हम आपको मिलेगा जब आप 4 मिनट से कम में आ जाइएगा। क्योंकि देखिए यहाँ पे भी 100 नंबर का आपका टेस्ट होगा और पीटी में भी 100 नंबर का टेस्ट होगा, लेकिन ये क्वालिफाई होगा, 30% मार्क्स लेके आइए क्वालिफाई हो जाइएगा। लेकिन यहाँ पे जो है आपको जो है 100 नंबर का जो टेस्ट होगा ये आपका मेधा सूची बनाएगा। तो देखिए 50 नंबर अगर आप दौड़ में यहीं से ले आई तो 4 मिनट में आपको दौड़ कंप्लीट करना होगा। 4 मिनट 20 सेकंड लगाई तो 40 अंक मिलेगा, 4 मिनट 40 सेकंड लगा तो 30 अंक, और 5 मिनट लगाई तो 20 अंक ही मात्र मिल पाएगा। लेकिन 5 मिनट से ज़्यादा लीजिएगा तो डिस्क्वालीफाई हो जाइएगा। गोला फेंक है यहाँ पे 25 नंबर का, यानी कि 50 हो गया, अब 25 ये 75 हो जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पे बता दें कि 20 फीट से ज़्यादा गोला फेंक दीजिएगा, ये 16 पाउंड का गोला होता है पुरुषों के लिए, तो यहाँ पे सीधे 25 अंक आपको मिल सकता है। लेकिन वहीं पे जो है 19 फीट से ज़्यादा, मतलब कि अगर 20 फीट के अंदर जो है 19 फीट से ज़्यादा और 20 फुट तक फेंकते हैं तो 21 अंक, 18 से लेकर 19 के बीच में फेंकते हैं तो 17 अंक, 17 से 18 के बीच में फेंकते हैं तो 13 अंक, 16 से 17 फीट में फेंकते हैं तो 9 अंक मिलेगा। तो ये आपका नंबर यहाँ से मिल पाएगा। तो ये मेरिट के ही आधार बनेगा ये सब।
एक और होता है दोस्तों यहाँ पे जो कि हाई जंप होता है, जो कि ऊंची कूद, ये भी आपका 25 नंबर का है पुरुषों के लिए। अगर आप 5 फीट से ज़्यादा फेंक दिए तो 25 अंक मिल जाएगा सीधे यहाँ से, लेकिन उससे कम फेंके तो इन अंकों के साथ आपको संतुष्टि करनी होगी। उसी तरह महिलाओं के लिए भी यही सिनारियो है, लेकिन 3 फीट आपको फेंकना है और 3 फीट से कम फेंकी तो कूदी जंप की तो यहाँ पे डिस्क्वालीफाई यहाँ से। तो ये तीनों सेक्शन जो है अपने आप में जो है ना क्वालिफाई नेचर का नहीं है, यहाँ पे मेरिट नेचर का है, यानी कि किसी एक में फेल मतलब सब में फेल, ठीक है। तो तीनों में आपको यहाँ पे पास भी करना है और अच्छा स्कोर भी करना है, ये ध्यान में रखेंगे आप लोग। ये हो गया चयन का आधार। इसी तरह से आपका मेरिट बनेगा दोस्तों। यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स बताया हमने कितने बनेंगे। अब बात होगी यहाँ पे पाठ्यक्रम की। पहले मैं आपको एज कटऑफ बता दूं कि 1 अगस्त 2022 से जो है आपका एज कटऑफ और क्वालिफिकेशन कटऑफ दोनों ही यहाँ पे रखा गया है हर कैटेगरी के छात्रों के लिए। जिस कैटेगरी में जितना छूट है वहाँ पे आपको मिलेगा। सिलेबस के लिए अगर मैं बात करूँ दोस्तों, पाठ्यक्रम की बात करूँ यहाँ पे, तो आप लोग जो है इसी वीडियो में भी चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। या फिर अगर आप यहाँ पे सिलेबस देखना चाहते हो तो CSBC के ऑफिशियल वेबसाइट पे आके सिलेबस वाले सेक्शन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे जैसे ही आप सिलेबस पे क्लिक करिएगा, ये सारे सिलेबस हर वो एग्जाम के यहाँ पे अपडेट किए गए हैं। तो आपको जो लेटेस्ट सिलेबस दिया गया है 10वीं कक्षा के आधार पे, वो सिलेबस को आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। और जो लास्ट एग्जाम हुआ था आपका वो भी 10वीं कक्षा के आधार पे हुआ था, तो उसको भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। सिलेबस यहाँ से देख सकते हैं, बिल्कुल लगभग सेम सिलेबस है, ये आपको ध्यान में रखना है। और जो भी छात्र अपनी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, चाहते हैं इसके ऊपर और वीडियो बनाया जाए, टेस्ट प्रैक्टिस लेकर आया जाए, तो कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा, तो हम लोग भी जल्दी से लेकर आएंगे सारी चीज़ें।